हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel math masti पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव और अगर आपके सामने प्रश्न ऐसा हो अलजेब्रा का कि x plus one बटा एक्स बराबर चार है तो x का मान क्या होगा, तो दोस्तों बहुत मुश्किल हो जाएगा आपके लिए। हो सकता है कि इसे सोल्व करना आपके लिए कठिन काम हो जाएगा। अगर मुझे ऐसा दिया रहता था कि x plus one बटा एक्स बराबर चार है और कभी पूछ लेता था कि एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर का मान बताइए, तो हम चार का स्क्वायर करते थे और दो घटा लेते थे, सोलह में से दो चला जाता, चौदह हमारा आंसर हो जाता है ना दोस्तों। तो क्या आप ऐसे सवाल को बना सकते हैं? आज जो मैं क्वेश्चन लेके आया हूँ कुछ ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो पहले तो वो इजी होता है लेकिन आगे जो पूछा जाता है वो बड़ा टफ चीज़ पूछा जाता है। तो जैसा कि आप क्वेश्चन देखेंगे आपको पता चलेगा, जैसे x minus one बटा एक्स बराबर टू रूट टू है। अब x का मान आपको निकालना है, ये मुश्किल काम है आपके लिए। तो हम आज सीखेंगे, जैसे मान लीजिए x के पावर निन्यानवे प्लस वन बटा x के पावर निन्यानवे बराबर ग्यारह है, अब इसका मान क्या होगा। तो अब अब तक क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता था, पूछा जाता कि यहाँ पर दो रहता था तो x के जगह एक हम ले लेते थे, आगे ये संतुष्ट हो जाता था, फिर आगे रख के आंसर निकाल लेते थे। लेकिन अब दो यहाँ नहीं है, ग्यारह है तो एक नहीं ले सकते। ऐसे सारे सवाल जो आपको फंसा सकते हैं। अब देख लीजिए यहाँ पर x के पावर अठारह माइनस वन बटा x के पावर अठारह बारह है तो इसमें ऐसे पूछ लिया गया है। यहाँ देखिए ये बारह है लेकिन यहाँ चौबीस करके पूछ लिया है। तो आज हम सारे वो प्रश्न लेकर आए हैं, जैसा कि आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा। अब मान लीजिए x minus one बटा एक्स बराबर आठ है तो x plus one बटा एक्स का मान निकालना है। तो बने रहिएगा इस वीडियो में और हम बहुत आसान तरीके से आपको समझाने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले दोस्तों एक बात आप बताइए मुझे कि दो चार चीज़ें आप जानते हैं, क्या-क्या जानते हैं? आप ये जानते हैं कि a plus one बट्टा ए बराबर अगर कुछ दे देता है, मान लीजिए तीन दे देता है, तो आप सबको पता है कि ए स्क्वायर प्लस वन बट्टा ए स्क्वायर का अगर मान कहेगा तो क्या करना है। ये सब लोग जानते हैं और सब जगह पढ़ाया जाता है, मैंने भी आप लोग को पढ़ाया है। ये तीन का स्क्वायर करते हैं नहीं, और यहाँ अगर प्लस है तो माइनस दो कर देते हैं। तीन का स्क्वायर नौ, नौ में से दो घट जाता है तो सात आंसर हो जाता है। ये चीज़ें हम जान चुके हैं, पहले से भी जानते हैं। दोस्तों अगर आपसे ये दे देता है क्वेश्चन कि x minus one बट्टा x बराबर पाँच दे दिया, तो पूछ दिया कि x square plus one बट्टा एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा, तो भी आप आंसर कर सकते हैं। ये है पाँच। देखो इधर जो भी पूछा जाएगा ये प्लस में ही पूछा जाना चाहिए। ये एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर है, यहाँ प्लस हो सकता है या माइनस हो सकता है, लेकिन जहां पूछा जाता है वहां प्लस ही रहता है। तब हम ये रूल लगाते हैं, क्या करते हैं हम, ये पाँच का स्क्वायर करते हैं और ये माइनस है तो प्लस दो करते हैं। पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस प्लस दो कितना होता है, सत्ताईस होता है। हम ये करते हैं, ऐसे करते हैं, करते हैं ना। अब एक बात समझिएगा, लेकिन जब कभी ऐसा प्रश्न हो जाता है कि x plus one बटा एक्स बराबर मान लीजिए कि चार है, तो अब पूछ दिया जाए कि एक्स स्क्वायर माइनस वन बटा एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा, तो आप वैसे नहीं कर सकते हैं जैसा कि मैंने दोनों सवाल में किया, वो गलत हो जाएगा। अगर आप चार के स्क्वायर सोलह, सोलह में से दो घटाते हैं तो चौदह, चौदह भी आंसर गलत है। और चार के स्क्वायर सोलह, सोलह में दो जोड़ते हैं, सोलह दो कितना हो जाता है अठारह, वो भी आंसर गलत है। दोस्तों इसको कैसे आप कर सकते हैं, तो ये जो है ना, आप जानते हैं A square minus B square होता है क्या, A plus B into A minus B होता है, ये होता है। तो अगर आपको ऐसे दिया गया हो कि एक्स स्क्वायर माइनस वन बट्टा एक्स स्क्वायर, आप इसको लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस वन बट्टा एक्स का होल स्क्वायर, ऐसे करके भी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। इसका मतलब ये A square minus B square, B मतलब वन बटा एक्स हुआ, तो इसको A square minus B square को क्या लिखते हैं, A plus B into A minus B. तो उसी तरह हम इसको लिखेंगे एक्स प्लस वन बट्टा एक्स यानी ए प्लस बी हो गया, और फिर इंटू एक्स माइनस वन बट्टा एक्स यानी ए ए माइनस बी हो गया। यानी दोस्तों हम इसको ऐसे लिखते, कैसे लिखते, एक्स प्लस वन बट्टा एक्स लिखते इंटू एक्स माइनस वन बट्टा एक्स लिखते, ये चीजें लिखते हम। अब जरा गौर करिएगा, मामला फंस जाता है कि एक्स प्लस वन बट्टा एक्स का मान आपको पता है चार, तो चार रख दिया, लेकिन एक्स माइनस वन बटा एक्स का मान आपको नहीं पता है। एक्स माइनस वन बटा एक्स का मान आप नहीं जानिएगा तो कैसे इस सवाल बनेगा। इधर वाला हम मिटा देते हैं। चलिए, अगर हम आपसे कहें कि भैया x plus one बटा एक्स का तो मान मैंने दिया था, x plus one बटा एक्स का तो मान मैंने दे दिया है कि चार है, तो x minus one बटा एक्स का मान आप निकाल लीजिए। तो शायद अगर आप नहीं जानते हैं तो दिक्कत हो जाएगा, लेकिन जान लीजिए x minus one बट्टा एक्स का मान निकालना हो तो रूट अंडर लगाइएगा, देखिए x plus one बटा x का मान चार और x minus one बटा x का मान लाना हो तो कुछ नहीं करना है, ये जो दिया उसका स्क्वायर करना है और माइनस में लाना है तो माइनस फोर करना है। चाहे अगर यहाँ सात रहता तो सात के स्क्वायर करते या माइनस फोर करते। अब बताइए चार के स्क्वायर सोलह, सोलह में से चार चला गया तो कितना हुआ बारह, सोलह में से चार चला गया तो बारह, बारह को चार तीन बारह यानी दो रूट तीन लिख सकते हैं। अब दो रूट तीन यहाँ रख दीजिए, दो रूट तीन रख दीजिए, यानी आपका चार दूना आठ रूट तीन इस सवाल का जवाब हुआ। दोस्तों बहुत सारे बच्चे या तो इसका चौदह आंसर कर लेंगे या अठारह आंसर कर लेंगे, जबकि वो दोनों आंसर गलत है, या आठ रूट तीन होगा। अब बात आती है कि आपको ये चीज़ें समझ में नहीं आई होगी कि ये कैसे हो गया। आइए एक बात हम आपको बताते हैं। दोस्तों आप जानते होंगे कि a plus B का होल स्क्वायर में अगर घटाते हैं, ऐसे जोड़ते हैं अगर हम a minus B का होल स्क्वायर तो होता है two into A square plus B square, ये होता है, ठीक है ना। लेकिन अगर आप a plus B के होल स्क्वायर में घटाइएगा a minus B का होल स्क्वायर तो आएगा फोर ए बी। अब हम इसी पर बात करेंगे, ठीक है ना, ऊपर वाले को छोड़ देते हैं अभी, इस पर बात करेंगे। अगर मान लीजिए a plus one बट्टा ए का होल स्क्वायर और घटा दे a minus one बट्टा ए का होल स्क्वायर तो क्या आएगा, जरा गौर करिएगा। इसमें a a है और b one बट्टा ए है, है ना। अब बताइए तो इसमें भी फोर ए अब बी, बी के जगह वन बट्टा ए आएगा, यानी ए से ए कैंसिल, यानी हमारा जो आया ए प्लस वन बट्टा ए का होल स्क्वायर में से अगर घटाते हैं ए माइनस वन बट्टा ए का होल स्क्वायर तो फोर आ जाएगा। ठीक बात है। अब जरा गौर करिएगा, मैं इसको अगर मिटाऊं और आपसे कहूं कि ए प्लस वन बट्टा ए का होल स्क्वायर में से घटाए थे अभी हम ए माइनस वन बट्टा ए का होल स्क्वायर तो कितना आया था, फोर आया था। तो दोस्तों अगर कोई क्वेश्चन आपको दे देता है कि ए प्लस वन बट्टा ए बराबर अगर तीन और तब कहता है कि ए माइनस वन बट्टा ए का मान क्या होगा, आप इसी का इस्तेमाल करके निकाल सकते हैं। खैर इसके बाद हम आपको एक ट्रिक बताएंगे जो इतना करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन समझिए जरा। ए प्लस वन बट्टा ए का मान आपको पता है तीन, तो तीन रख दिया, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दीजिए। इस टर्म को उधर भेज देते हैं, चार को इधर बुला लेते हैं तो माइनस चार हो जाएगा, और ये माइनस में है माइनस तो उधर चल जाएगा तो सीधा प्लस में ए माइनस वन बट्टा ए का होल स्क्वायर बच जाएगा। अब ये नौ में से चार गया तो पाँच, स्क्वायर हटा तो इधर रूट चढ़ा, यानी हमारा ए माइनस वन बट्टा ए बराबर कितना आ गया, रूट पाँच आ गया। दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि ऐसा कौन सा टेक्निक हम लगाएंगे कि डायरेक्ट हम निकाल पाएंगे।
तो देखिए, जब a plus one बट्टा ए बराबर तीन है और a minus one बट्टा ए का मान पूछा है, सेम चीज है, केवल यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, तो आपको करना है रूट अंडर जो दिया है उसका स्क्वायर, अब माइनस में पूछा है तो माइनस चार करना है, प्लस में पूछे तो प्लस चार करना है। अब बताइए जरा, तीन का स्क्वायर नौ होता है, नौ में से चार घट जाएगा, पाँच हो जाएगा, यानी रूट अंडर पाँच आपका आंसर हो गया। यानी फॉर्मूला यानी ट्रिक ये है दोस्तों, इसका ट्रिक ये है, ट्रिक क्या है जानते हैं? ट्रिक है कि अगर मान लीजिए कि x plus one बट्टा x बराबर दिया हुआ हो a, तो x minus one बट्टा x का मान निकालना हो तो रूट अंडर a का स्क्वायर और माइनस में लाना है तो माइनस फोर, ये है ट्रिक, ठीक है ना। और यहाँ प्लस देगा तो माइनस में पूछेगा, और यहाँ माइनस देगा तो प्लस में पूछेगा, तो यहाँ क्या करना है, तब अगर अगर प्लस में लाना है तो यहाँ प्लस फोर करना है, मतलब प्लस में लाना है तो प्लस फोर करना है, माइनस में पूछा जाए तो माइनस फोर करना है, यही चीजें हैं। अब इसको याद रखने से आपको फायदा क्या होने वाला है? फायदा ये होने वाला है कि जब कभी x minus one बटा x का मान आपको दे दिया जाए तीन और तब पूछ दिया जाए कि x square minus one बटा एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा, ये बताइए। इसके लिए आपको x plus one बटा x into x minus one बटा x लिखना होगा, लिखना होगा क्योंकि a square minus b square है तो a plus b into a minus b करना होगा। अब x minus one बट्टा x का मान तीन है तो तीन रख दिया। अब आप बताइए, जब x minus one बट्टा x का मान तीन है और x plus one बट्टा x का मान चाहिए तो क्या करना होगा? यही चीज है, केवल यहाँ माइनस था, प्लस में लाना है, तो जो दिया है रूट के अंदर उसका स्क्वायर और माइनस नहीं, यहाँ प्लस है तो प्लस फोर करेंगे, तीन का स्क्वायर नौ, नौ चार कितना होता है तेरह, यानी रूट अंडर तेरह इसके जगह आ जाएगा, गुना हुआ तो तीन रूट तेरह आपके इस सवाल का जवाब हो गया। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं हम कुछ क्वेश्चन पर आपको लेकर, बहुत मजा आने वाला है। देखिए क्वेश्चन आपके सामने कि a plus one बट्टा ए बराबर सिक्स है तो a minus one बट्टा ए का मान क्या होगा। डायरेक्ट हम बना सकते हैं रूट अंडर ये छः का स्क्वायर करेंगे, माइनस में लाना है तो माइनस चार करेंगे, छः का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस में से चार गया तो बत्तीस, बत्तीस को सोलह दूना बत्तीस, यानी चार के स्क्वायर सोलह, सोलह दूना बत्तीस ऐसे लिख सकते हैं। बत्तीस को सोलह दूना बत्तीस, सोलह का वर्गमूल चार आ गया, दो अंदर रह गया, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं। आइए जरा गौर करिएगा, देखिएगा अगले क्वेश्चन को।
X minus one बट्टा एक्स बराबर आठ है तो x plus one बट्टा एक्स का मान पूछा है, प्लस में लाना है ना, सेम चीज है, केवल यहाँ माइनस था यहाँ प्लस में लाना है, तो जो दिया है उसका स्क्वायर करना है, प्लस में लाना है तो प्लस फोर करना है, ठीक है। तो आठ का स्क्वायर कितना होता है, आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ, और चौंसठ चार कितना होता है अड़सठ, तो अड़सठ आपका रूट अंडर अड़सठ हो गया। अगर इसका वर्गमूल बने तो बनाना है, नहीं बने तो नहीं बनाना है, ठीक है। अब देखिए एक बात, यहाँ आपने देखा था कि माइनस में लाना है तो हमने क्या किया था, छः के स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस में से चार घटाया था, यहाँ प्लस में लाना था तो चार जोड़ दिया था। ध्यान रखना है, प्लस में लाना है तो जोड़ना है, माइनस में लाना है तो घटाना है। अब देखिए ये सवाल दोस्तों, x plus one बट्टा एक्स बराबर इतना दिया है और एक्स स्क्वायर माइनस वन बट्टा एक्स स्क्वायर, ये जो आपको निकालना है माइनस है यहाँ। देखिए अब कुछ बच्चा क्या करेगा, इसका स्क्वायर करके दो घटा देगा या दो जोड़ देगा, गलती हो जाता है। वो जो आप ट्रिक रखते हैं उसमें यहाँ प्लस रहेगा तभी आप कर सकते हैं दो जोड़ने या दो घटाने वाला काम, इसमें नहीं कर सकते। इसको आप क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं x plus one बटा x into x minus one बटा एक्स, क्योंकि x को a कहिए और वन बटा एक्स को b कहिए, तो a square a square minus b square के फॉर्म में है, तो a plus b into a minus b हुआ। अब a plus B का मान पता है आपको दो रूट तीन, आपको अब इसका मान चाहिए, इसका मान चाहिए तो कैसे निकालेंगे, अभी जस्ट हमने पढ़ा है कि अगर हमको x plus one बटा एक्स का मान पता है और x minus one बटा एक्स का मान लाना है तो रूट अंडर जो दिया है उसका स्क्वायर होएगा, अब माइनस फोर होगा। बताइए ये दो का स्क्वायर कितना, चार, चार तीन कितना हुआ बारह, यानी कि रूट अंडर बारह माइनस चार हो गया, यानी हो गया रूट अंडर आठ, चार दूना आठ यानी दो रूट दो। यहाँ आप रख सकते हैं दो रूट दो। ये बताइए दो दूना कितना हुआ चार, और रूट वाला एक साथ गुना हुआ तीन दूना छः। चलिए बाहर वाला बाहर के साथ गुना, अंदर वाला अंदर के साथ गुना, चार रूट छः आपका आंसर हो गया दोस्तों। आइए जरा आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल। अब यहां पर देखिए x plus one बटा एक्स बराबर चार है तो सीधा x का मान कह दिया। मैंने बोला था कि आपको दिक्कत होगा, लेकिन अब दिक्कत नहीं होगा। देखिए हम डायरेक्ट x minus one बटा एक्स का मान ला सकते हैं, x plus one बटा एक्स का मान चार है, x minus one बटा एक्स का मान कैसे लाएंगे, ये चार का स्क्वायर करेंगे और माइनस ही चार करेंगे, कितना आ जाएगा बताइए, चार के स्क्वायर सोलह, सोलह में से चार गया तो हो गया बारह, बारह को लिख सकते हैं चार तीन बारह तो दो रूट तीन लिख सकते हैं। दोस्तों यानी हमको x minus one बटा x का मान दो रूट तीन। सोचिए अगर जोड़ लेते हैं तो अगर जोड़िएगा तो जोड़िएगा तो x x दो गो x हुआ, और इसको जोड़िएगा तो वन बटा एक्स प्लस में वन बटा एक्स माइनस में हो गया जीरो, बच गया हमको। जोड़े हैं तो बाएं वाले को जोड़े हैं, दाएं वाले को भी जोड़ेंगे, चार और इसको जोड़ेंगे यानी दो रूट तीन और प्लस चार को जोड़ेंगे। अब देखिए ये दो एक्स है बराबर दो कॉमन ले सकते हैं, रूट तीन प्लस ये दो हो जाएगा, ये दो से दो कट गया, हमारा x का मान कितना आ गया, रूट तीन प्लस दो हो गया, यही हमारा आंसर हो गया रूट तीन प्लस दो, x का मान हो गया। चलिए जरा आगे बढ़िए, जरा देखिए आगे एक और सवाल अपने सामने। दोस्तों हमें x minus one बटा एक्स का मान है दो रूट दो, तो क्या हम x plus one बटा एक्स का मान ला सकते हैं? ला सकते हैं। कैसे? रूट अंडर जो दिया है, जो दिया है इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर अब प्लस में लाना है तो प्लस फोर करना होता है, जस्ट अभी शुरू से बताया मैंने आपको। अब बताइए ये कितना हो जाता है, दो का स्क्वायर चार, चार दूना आठ, आठ में से चार गया तो रूट अंडर चार, क्योंकि देखिए ना ये दो का स्क्वायर चार, चार दूना हो जाएगा आठ, स्क्वायर से ही रूट कटेगा तो दो का स्क्वायर चार, चार दूना आठ, आठ में से चार जाएगा तो चार, चार का वर्गमूल दो। तो दाहिने बाएं वाले को बाएं में, दाहिने वाले को दाएं में जोड़िए, जोड़िएगा तो एक्स एक्स तो दो गो एक्स हो जाएगा, लेकिन जब आगे जुड़ेगा तो प्लस में माइनस में ये तो जीरो हो जाएगा। हमारा उधर वाला जुड़ेगा कौन कौन, दो रूट दो प्लस ये दो जुड़ेगा। दोस्तों टू एक्स तो ठीक है, इधर टू कॉमन हो जाएगा तो रूट दो प्लस वन हो जाएगा, रूट दो से दो कट गया, यानी x बराबर हमारा वही रूट दो प्लस वन, ये आपका आंसर हो गया रूट दो प्लस वन। ठीक है, चलिए आगे बढ़िएगा दोस्तों। अब आपके सामने ये प्रश्न है, हो सकता है कि ऐसा प्रश्न आपके एग्जाम में मिले तो दिमाग छिड़िया जाए। कुछ ना करना है, जो चीज़ इधर है वही चीज़ इधर है, केवल यहाँ प्लस में है यहाँ माइनस में है। तो माइनस में पूछा है इसका, तो कुछ नहीं करना है, जो है उसका तो स्क्वायर करना है। और पीछे अभी बताए थे कि जो इधर वही इधर है, केवल यहाँ प्लस यहाँ माइनस, तो माइनस में लाना है तो माइनस फोर करना है। ग्यारह के स्क्वायर एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस में से चार घटा दीजिए, कितना हो गया एक सौ सत्रह, रूट के अंदर, रूट के अंदर कितना एक सौ सत्रह, ये हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए जो इधर है वही इधर है, है ना, केवल यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, तो प्लस में लाना है तो प्लस फोर होगा, इसका स्क्वायर करके अब प्लस फोर होगा। बारह के स्क्वायर कितना होता है, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस और चार, एक सौ अड़तालीस, एक सौ अड़तालीस। अगर गुणनखंड टूटता है तो इसको तोड़ के लिखना है, अगर वर्गमूल बनता है तो लिखना है, नहीं बनेगा तो इसको छोड़ देना है। आइए अगला सवाल देखिए। अब आ जाइए इस सवाल पर, x के पावर बारह प्लस वन बटा x के पावर बारह बराबर चौदह है, तो x के पावर चौबीस माइनस वन बटा x के पावर चौबीस का मान क्या होगा। अब जरा देखिए, ये प्लस में दिया है माइनस में पूछा है, गड़बड़ा गया। हालांकि देखिए अगर यहाँ बारह रहता तो, तो कोई दिक्कत नहीं, रूट अंडर करते, इसका स्क्वायर करते और चार घटा देते, लेकिन यहाँ बारह नहीं। हम अगर x के पावर बारह माइनस वन बटा x के पावर बारह का मान निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं ना आसानी से। रूट अंडर लगा के चौदह का स्क्वायर कर देंगे और माइनस में लाना है तो माइनस फोर करेंगे। चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे में से चार चला गया तो एक सौ बिरानवे हो गया, नहीं एक सौ बिरानवे हो गया, एक सौ बिरानवे हो गया। अब इसको हम एक सौ बिरानवे को कैसे लिख सकते थे, छियानवे दूना एक सौ बिरानवे होता है, नहीं छः दूना बारह, नौ दूना अठारह, एक उन्नीस, और छियानवे को सोलह छः के छियानवे लिख सकते हैं। और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं दोस्तों, इस छः को दो गुना तीन लिख सकते हैं, दो गुना तीन लिख सकते हैं, यानी सोलह का वर्गमूल चार और एगो दो बाहरा एगो तीन अंदर रह जाएगा, दो गो दो में से एगो दो, सोलह का वर्गमूल चार, चार दूना आठ रूट तीन, ये तो ठीक है, आठ रूट तीन यहाँ तक आया, यानी इसका मान आ गया है आठ रूट तीन। इसका मान डायरेक्ट हम यहाँ लिख दिया आठ रूट तीन, आठ रूट तीन आ गया, ये आठ रूट तीन आ गया। अब रुकिए, x के पावर बारह प्लस वन बटा ई कुछ नहीं है, x के पावर बारह प्लस वन बटा x के पावर बारह बराबर चौदह है, तो x के पावर बारह माइनस वन बटा x के पावर बारह का मान आठ रूट तीन आया। अब एक बात बताओ, हमको चौबीस में लाना है, इनको गुना कर देते हैं बाएं वाले का बाएं के साथ। आप बताइए, या अगर ऐसा करें कि x के पावर बारह प्लस वन बटा x के पावर बारह है, इनका गुना और x के पावर बारह माइनस वन बटा x के पावर बारह का गुना कर देते हैं, तो क्या आ जाएगा, उधर भी गुना करना होगा, चौदह गुना आठ रूट तीन गुना करना होगा, दाहिने वाला का दाहिने के साथ, बाएं वाला बाएं के साथ गुना करेंगे तो इससे इसका गुना तो x के पावर चौबीस हो जाएगा दोस्तों, बारह बारह कितना हो जाएगा चौबीस, बेस समान गुना में पावर में पावर जुड़ जाता है। अब इससे इसको गुना करेंगे, जब इससे इसको गुना करेंगे तो सोचिए x के पावर बारह है, वन बटा एक्स के पावर बारह है तो खत्म हो जाएगा। उसके बाद जब इससे इसको गुना करेंगे तो ये इसको काट देगा, और जब इससे इसका गुना होगा तब माइनस में x के पावर कितना हो जाएगा चौबीस हो जाएगा। देखिए नीचे में बारह, नीचे में बारह, बारह बारह चौबीस हो जाएगा, बराबर ये चौदह अट्ठे एक सौ बारह, चौदह अट्ठे एक सौ बारह रूट तीन, ये हो जाएगा इस सवाल का जवाब। तो मुझे लगता है कि बहुत आसानी से आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी। वीडियो कैसा लगा है बताइएगा ज़रूर। हम मिलेंगे फिर अगली वीडियो में और इसी तरह के कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ, नए टेक्निक के साथ और कुछ ऐसे क्वेश्चन जो आपको देखने से तो भले आसान लगेगा लेकिन ये आपको फंसा देगा। मिलते हैं, thank you, best of luck.